बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्तलाम अलेकुम, दिस इस माहिरा अमजद, वेलकम टू जावेद पब्लिशर्स जी तो बच्चों, आज हमने Maths Grade 4 Plus में अपने Numbers को स्टार्ट करना है तो क्या आप तयार हैं? Very good! Dear Teachers, आज हम बच्चे को Number 1 Count करना सिखाएंगे Number 1 Objects के बारे में बताएंगे, Number 1 की Formation सिखाएंगे और 1 Object को Count करना लिखना भी सिखाएंगे तो चलते हैं हम अपने आज के Lesson की तरफ जी तो बच्चों, Are you ready? अच्छा, मुझे ये बताओ कि आपके कितने Nose हैं? मेरा तो 1 Nose है, इसके इलाव़ कोई Nose नहीं है? अच्छा, तो आज का हमारा Number भी 1 है एक और चीज़ बताओ, कि ये क्या है? One Sun, कभी आपने टू सन देखे हैं? जी तो बच्चों, पता है ना, जब भी आप दिन के वक्त आसमान की तरफ देखते हैं तो आपको One Sun नजर आता है लेकिन जब कभी रात को आप आसमान की तरफ देखते हैं तो One Moon नजर आता है कभी देखा है कि One से ज़्यादा Moon हो नहीं ना, एक ही एक ही चान नजर आता है तो बस आज हमने Number One के बारे में पढ़ना है चलो, अपनी बुक खोलो और बुक के पेज की तरफ वार से देखो ये तो मेरा फेवरिट फूट है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और पता है, जब मैंने इसको खाना होता है तो मैं One नहीं खाती, One से ज़्यादा खाती हूँ लेकिन यहाँ पे तो सिरफ One है इससे तो सिरफ टेस्ट ही आएगा क्योंकि मुझे मैंगो बहुत पसंद है ये मैंगो है ना, पता है ना ये मैंगो है आप सबको भी बहुत पसंद होगा कौन कर बचा मैंगो खाता है अच्छा, आप मुझे ये बताओ कि आप कितने मैंगो खाते हो मैं तो One, Two, Three बहुत ज़्यादा खा लेती हूँ क्योंकि मुझे बहुत पसंद है लेकिन आप अभी छोटे हो ना तो ममा आपको One मैंगो देती होगी कितना One, One आपका और One आपकी सिस्टर का अच्छा, अब देखो ये One मैंगो है और इसके साथ क्या लिखा है ये है One जो इस तरहां से लिखा होता है नमबर उसको हम One कहते हैं अब मुझे क्या आप बता सकते हो कि नीचे दिये गए नमबर में One कौन सा है जल्दी से मुझे बता दो कि सबसे पहले कौन सा नमबर है अभी तो आपको सिरफ One का ही पता है ना तो जल्दी जल्दी से इसमें से One निकालो जी, सबसे पहले है One और उसके बाद कहां पे One आ रहा है बिल्कुल यहां पे और उसके बाद येस, यहां पे भी One आ रहा है तो आपने इसके अंदर से गौर से देखना है कि One कहां कहां पे आ रहा है और उस One को आपने इस तरह से पैंसिल की मदद से सर्कल कर देना है सारे One आपने सर्कल करने है कोई छूट ना जाए देहान से देख लो कहां कहां पे One है और सब को सर्कल कर दो चलो, अब हम नीचे चलते हैं भुक के पेश पे देखो ये क्या है? ये तो सुबह सुबह आती है और आपको स्कूल लेके जाती है क्या है? अब मुझे ये भी बताओ कि इसके साथ जो नमबर्स लिखे हैं उसमें से किसको कलर करोगे? One को क्यूंकि आपके पास One बस है आपने काउंट करनी है कि यहाँ पे एक बस है तो आपने One को कलर कर दिना है है ना सिंपल सा? तो जलती से आपने प्यारा प्यारा सा कलर करके अपनी टीचर को दिखाना है अब मैं आपको इसकी फॉर्मेशन सिखाऊंगी One लिखना कैसे है? अभी तो आपने सिरफ One को देखा है पहचान लिया है और जब आपके पास ज्यादा नंबर्स आएंगे तो आप उसमें से One निकाल भी सकते हो है ना? क्योंकि One ऐसा दिखता है आपको पता चल गया ना? तो बच्चों अब हम चलते हैं One की फॉर्मेशन की तरफ कि One लिखना कैसे है? क्योंकि मैं चाहती हूँ जब आप One को पढ़ना सीख लेंगे तो अगर कोई आपसे कहे कि One लिखके दिखाओ तो आपको लिखना भी आए तो अब आपने अपने बुक के next page पर देखना है यहाँ पे आपको One लिखाओ नजर आ रहा है आपने One किस तरह लिखना है? आपने पेंसिल को पकड़ना है एक डॉट सबसे उपर से लाकर नीचे की तरफ straight लेकर आना है आपको याद है ना आपने straight line सीखी थी तो आपने बस एक straight line लगा देनी है from top to bottom एक straight line लगा देनी है आप अपनी बुक के पेश पर देखो शुरू शुरू में आपने trace करना है लेकिन जब आप tracing कर लोगे और आपको one लिखना आ जाए तो आपने नीचे वाले boxes में सिर्फ एक dot लगा के उपर से नीचे की तरफ प्यारा प्यारा सा one लिख देना है इस तरह से आपको one लिखना भी आ जाएगा अच्छा अब मुझे बताओ कि ये side पर क्या है one elephant जी अब आपने प्यारा सा इस elephant को color भी कर लेना है ताकि आपका page और प्यारा लगे और आपको आपकी teacher से अच्छे remarks मिल सकें ओके बच्चों आपने one चीजें अपने अर्दगिर्ट से observe करनी है आस्मान में दिन के वक्त one sun नजर आता है रात के वक्त one moon नजर आता है और अल्ला कितने है one इसी तरह आपने बताना है कि मेरे father one है मेरी mother one है ठीके बच्चों आपने one के बारे में बहुत सारी बातें अपनी mama से और अपनी teacher से करनी है और लिख कर भी दिखाना है ठीके बच्चों मुझे उमीद है कि आपने आज के lesson से one count करना one लिखना और one को identify यानि कि पहचानना सीख लिया है हम next lesson में two के बारे में सीखेंगे जब तक आप one को अच्छे से practice कर लो अपना बहुत सारा खयार रखो और जुड़े रहें बहुती किताबों के साथ